Baba Vanga predictions. दुनिया के प्रसिद्ध भविष्यवक्ताओं में बल्गेरिया की भविष्यवक्ता बाबा वेंगा भी शामिल हैं। बाबा वेंगा को उनकी भविष्यवाणियों के लिए पूरी दुनिया में जाना जाता है। बाबा वेंगा ने साल दो हज़ार बाईस के लिए भी कई भविष्यवाणियां की थीं। इन भविष्यवाणियों में कई डराने वाली भी हैं। बल्गेरिया में बाबा वेंगा एक फ़कीर थीं, जिन्हें बाल्कन क्षेत्र का नास्त्रेदम्स कहा जाता है। बाबा वेंगा ने सन पाँच हज़ार उन्यासी तक की भविष्यवाणी की थी। बल्गेरिया की दृष्टिहीन बाबा वेंगा दुनिया की उन भविष्यवक्ताओं में शामिल हैं जिन पर पूरी दुनिया यकीन करती है। बाबा वेंगा की बारह साल की उम्र में ही आंखें खराब हो गई थीं। उनकी ग्यारह अगस्त उन्नीस सौ छियानवे को मौत हुई थी। इससे पहले उन्होंने दुनिया के खत्म होने से लेकर युद्ध और आपदा तक की भविष्यवाणियां की थीं। आइए जानते हैं कि बाबा वेंगा की कितनी भविष्यवाणियां सच साबित हुई हैं। बारह साल की उम्र में चली गई थी। आंखों की रोशनी। बाबा वेंगा की कई भविष्यवाणियां गलत साबित हुई हैं, जबकि कुछ भविष्यवाणियां सच हुई हैं। वेंजेलिया पांडेवा दिमित्रोवा में जन्मी भविष्यवक्ता बाबा वेंगा बल्गेरिया के गांव स्टुमिका में पली बढ़ी। जब वह सिर्फ बारह साल की थी तो एक तूफान के चपेट में आने से उनकी आंखों की रोशनी चली गई थी। दुनिया के खत्म होने की भविष्यवाणी। बाबा वेंगा ने बताया था कि आंखों की रोशनी जाने के बाद उनको भविष्यवाणी करने की शक्ति मिल गई। उनका कहना था कि पाँच हज़ार उन्यासी में दुनिया खत्म हो जाएगी। बाबा वेंगा की भविष्यवाणियों को हर साल जनवरी में सार्वजनिक किया जाता है। बाबा वेंगा की भविष्यवाणियां कभी कभी लोगों को चिंता में डाल देती हैं। भारत में पैदा होगी भूखमरी। भविष्यवक्ता बाबा वेंगा ने भविष्यवाणी की थी कि भारत में टिड्डियां फसलों और खेतों पर हमला करेगी। इसकी वजह से देश में भूखमरी पैदा हो सकती है। इसके अलावा भारत को अकाल जैसी आपदा का सामना करना पड़ सकता है। साल दो हज़ार बीस में देश के कई राज्यों में टिड्डियों ने हमला किया था, जिनमें राजस्थान, गुजरात और मध्य प्रदेश शामिल हैं। इस हमले में फसलों को काफी नुकसान पहुंचा था। ये भविष्यवाणियां हुई हैं। सच मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक बाबा वेंगा ने अमेरिका में आतंकी संगठन अलकायदा के नौ बटा ग्यारह हमले, ब्रेक्सिट, बराक ओबामा के राष्ट्रपति बनने, दो हज़ार चार में सुनामी आने समेत कई भविष्यवाणियां की थीं। बाबा वेंगा ने भविष्यवाणी की थी कि स्टील बर्ड्स के हमले से अमेरिकी भाई गिरेंगे और निर्दोष लोगों का खून बहेगा। इसको न्यूयॉर्क में नौ बटा ग्यारह के आतंकवादी हमले की भविष्यवाणी माना जाता है।
बाबा वेंगा ने दो हज़ार सत्रह तक यूरोप के अस्तित्व को खत्म होने की भविष्यवाणी की थी, जिसे ब्रेक्सिट से जोड़ते हैं। माना जाता है कि बाबा वेंगा ने बराक ओबामा को लेकर सबसे सही भविष्यवाणी की थी। उन्होंने कहा था कि अमेरिका का चौवालीसवां राष्ट्रपति अश्वेत होगा, जो सच साबित हुई, लेकिन उनकी यह भविष्यवाणी गलत हुई कि वो अमेरिका के आखिरी राष्ट्रपति होंगे। बाबा वेंगा की भविष्यवाणी से खौफ, धरती पर नहीं होगी रात, इस साल दो हो चुकी हैं सच। बाबा वेंगा की भविष्यवाणी, अगर ऐसा हुआ तो सदियों तक ब्रिटेन पर शासन करेंगे किंग चार्ल्स। इतने साल में खत्म हो जाएगी दुनिया। बाबा वेंगा की भविष्यवाणी से खौफ। एलियन न्यूज़, एलियन यू एफ ओ पर अमेरिकी नौसेना का चौंकाने वाला खुलासा, दुनिया में मची हलचल। आने वाले साल को लेकर बाबा वेंगा ने की है ये भविष्यवाणी। एक, यह सुनकर ज्यादातर लोग दुखी होंगे, लेकिन बाबा वेंगा ने साल दो हज़ार तेईस को लेकर कुछ डरावनी बातें की हैं। बाबा वेंगा की माने तो इस साल पृथ्वी की कक्षा में कुछ बदलाव नजर आएंगे, जिसका कारण कोई परमाणु हमला हो सकता है। दो, आने वाले साल में कई बड़े वैज्ञानिक आविष्कार भी होंगे। बाबा वेंगा ने कहा है कि साल दो हज़ार तेईस में एक लैब में किसी बेबी का जन्म हो सकता है। उनकी भविष्यवाणी में यह भी कहा गया कि माता पिता जैसा चाहे लैब में उनके बच्चे का रंग वैसा हो सकता है। तीन, बाबा वेंगा की माने तो साल दो हज़ार तेईस में दुनिया को बड़ा ही भयानक युद्ध देखने को मिलेगा। बाबा ने कहा कि आने वाले साल में किसी बड़ी सौर सुनामी का भी खतरा लोगों के ऊपर मंडरा रहा है। चार, आपको बता दें कि बाबा वेंगा का असली नाम वांगेलिया पांडेवा गुश्तरोवा था। इनका जन्म तीन अक्टूबर उन्नीस सौ ग्यारह को हुआ। ऐसा कहा जाता है कि इन्होंने अपने मरने की भी सटीक भविष्यवाणी की थी। बाबा वेंगा बचपन से ही नेत्रहीन थीं। भक्तों, आप लोगों को अगर हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमको कमेंट करके ज़रूर बताना और हमारे Hanu S G K channel को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि हम जो भी वीडियो भेजे वह सीधे आप लोगों तक पहुंच सके। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।